Nineteen ninety one की सुपरहिट फिल्म थी हम। अमिताभ बच्चन, रजनीकांत, गोविंदा स्टारर हम। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी का म्यूजिक था। जुम्मा चुम्मा के अलावा एक और गाना अफ्रीकन गिनिया देश के लीजेंडरी सिंगर मोरी कांते के नाइनटीन एटी सिक्स के अक्वाबा बीच एल्बम से लिया गया था। वैसे इस एल्बम के एक और गाने की धुन को इससे पहले लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने अग्निपथ फिल्म में बैकग्राउंड म्यूजिक की तरह भी यूज किया गया था। मोरी कांते के गाने मंदिनका भाषा में है और दुनिया में मंदिनका भाषा के बहुत कम जानकार लोग आपको मिलेंगे और इसके सही सही सटीक ट्रांसलेशन कहीं भी अवेलेबल नहीं है। अगर आपको कहीं मिल जाए तो प्लीज कमेंट करके शेयर कीजिएगा। वैसे आपको ये जानकर बहुत ही दुख होगा कि कुछ महीनों पहले बाईस मई दो हज़ार बीस को इस लीजेंडरी सिंगर मोरी कांते ने सत्तर वर्ष की उम्र में इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कहा। लेकिन ग्रेट मोरी कांते उनके म्यूजिक के जरिए हमेशा के लिए अमर हो गए हैं और उन्होंने ये साबित किया है कि म्यूजिक की कोई भी लैंग्वेज नहीं होती।
बम चिक चिक बम चिक बम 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 चिक चिक बम।
एक दूसरे से करते हैं प्यार हम, एक दूसरे के लिए बेकरार हम।
एक दूसरे से करते हैं प्यार हम, एक दूसरे के लिए बेकरार हम, एक दूसरे के वास्ते मरना पड़े तो हैं तैयार हम, हैं तैयार हम। एक दूसरे से करते हैं प्यार हम, एक दूसरे के लिए बेकरार हम, एक दूसरे के वास्ते मरना पड़े तो है तैयार हम, है तैयार हम।
Ala diana mo motiwa summa fada ba. Ala diana mo motiwa kita fi kunakiri anya anya tife. Fama ala ba ke momme fi na kafa inshallah ala da kiye. Ala tala suma kuti so na tinyana ya ya. Alele je jonso la sababu nyumani jigi nyumana ala kaso kana sudun kabanka so kana so.
Nineteen nineties में नदीम श्रवण ने लगातार तीन साल इक्यानवे, बानवे और तिरानवे में बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर के लिए फिल्म फेयर अवार्ड जीता था। उनमें से एक फिल्म थी साजन। बॉलीवुड में लव ट्रायंगल पे फिल्में बनाना यानी सक्सेस का एक ट्राइड एंड टेस्टेड फॉर्मूला माना जाता है। साजन में इस लव ट्रायंगल के तीन कोने पे सलमान खान, माधुरी दीक्षित और संजय दत्त थे। सलमान खान को इस फिल्म में एक फ्लर्ट नौजवान के कैरेक्टर में दिखाया गया है। किसी भी स्क्रिप्ट में मेन कैरेक्टर्स को सही से एस्टैब्लिश करना किसी भी राइटर डायरेक्टर के लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है। अक्सर फिल्मों में इस टाइप के कैरेक्टर एस्टैब्लिशन के लिए गानों का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसा ही एक गाना था पहली बार मिले है। ये गाना सुजन वेगा के नाइनटीन एटी सेवन के सुपरहिट गाने सॉलिट्यूड स्टैंडिंग से इंस्पायर्ड था।
पहली बार मिले हैं, मिलते ही दिल ने कहा मुझे प्यार हो गया। तुमने प्यार से देखा, जब से मुझे मेरा दिल बेकरार हो गया। पहली बार मिले हैं, मिलते ही दिल ने कहा मुझे प्यार हो गया। तुमने प्यार से देखा, जब से मुझे मेरा दिल बेकरार हो गया।
Solitude stands by the window. She turns her head as I walk in the room. I can see by her eyes she's been waiting. Standing in the slant of the late afternoon, and she turns to me with her hand extended. Her palm is split with a flower with a flame. Solitude stands in the doorway. I'm struck once again by her black silhouette, by her long cool stare and her silence. I suddenly remember each time we've met, and she turns to me with her hand extended. Her palm is split with a flower with a flame.
Talented director Mahesh Bhatt ने अपनी बेटी पूजा भट्ट को नाइनटीन एटी नाइन में एक टीवी फिल्म डैडी से डेब्यू करवाया था, लेकिन बॉलीवुड में सही मायनों में अपनी बेटी को लॉन्च करने के लिए उन्होंने दिल है कि मानता नहीं में उन्हें दोबारा मौका दिया, जो एक्चुअली नाइनटीन थर्टी फोर की Hollywood film It Happened One Night पे आधारित थी, जिसपे बॉलीवुड में ऑलरेडी तीन फिल्में बन चुकी थी। नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में राज कपूर नरगिस की चोरी चोरी, नाइनटीन फिफ्टी एट में देवानंद वहीदा रहमान की सोलहवां साल और नाइनटीन सिक्सटी में शम्मी कपूर नूतन की बसंत। इसी कड़ी में दिल है कि मानता नहीं चौथी फिल्म थी जिसमें पूजा धर्मचंद बनी पूजा जब अपना घर छोड़कर एक फिल्म स्टार से शादी करने के लिए भागती है, तब इस सफर में रिपोर्टर रघु जेटली बने आमिर खान एक सेंसेशनल स्टोरी के लिए उनकी मदद करते हैं। शुरू में दोनों एक दूसरे को बेहद नापसंद होते हैं, लेकिन इस सफर में वो कैसे एक दूसरे को अपना दिल दे बैठते हैं, ये बाकी की कहानी थी। यादगार गानों के साथ साथ यादगार था इस फिल्म का वो सीन जिसमें आमिर खान पूजा भट्ट को लिफ्ट मांगने की कला का ज्ञान देते हैं, उसका मनोविज्ञान साइकोलॉजी समझाते हैं, परंतु बंबई भाषा में तुरंत ही उनका पोपट हो जाता है। ये सीन हॉलीवुड फिल्म से जैसे के तैसे लिया गया था। म्यूजिक था नदीम श्रवण का। ओ मेरे सपनों के सौदागर इस गाने की नदीम श्रवण की इंस्पिरेशन थी क्लिफ रिचर्ड का नाइनटीन सिक्सटी थ्री का गाना बैचलर बॉय, जिसे Hollywood classic film Summer Holidays में यूज किया गया था।
ओ मेरे सपनों के सौदागर, ओ मेरे सपनों के सौदागर, तुझको मुझसे है प्यार अगर, तो चल मेरे संग चल चल मेरे संग आ और मेरे संग गा आ गा। ओ मेरे सपनों के सौदागर, मुझे ऐसी जगह ले जाओ। ओ मेरे सपनों के सौदागर, मुझे ऐसी जगह ले जाओ। मैं चाहती हूँ मेरे हम सफर, मुझे परियों की दुनिया दिखाओ। प्यार ही प्यार हो जिस जगह, मुझे ऐसा जहां दिखाओ। ओ मेरे सपनों के सौदागर, मुझे ऐसी जगह ले जाओ।
Watch that girl. You know what they say about American dollies?
Cyril, not this boy. Who is he?
When I was young, my father said, son, I have something to say. And what he told me I'll never forget until my dying day. He said, son, you are a bachelor boy, and that's the way to stay. Son, you be a bachelor boy until your dying day. When I was sixteen, I fell in love with a girl as sweet as can be. But I remember just in time what my daddy said to me. He said, son, you are a bachelor boy, and that's the way to stay. Son, you be a bachelor boy until your dying day.
Sunny Deol Sanjay Dutt की फिल्म योद्धा जब से बन रही थी तब से ही इसमें कुछ ना कुछ उल्टा पुल्टा हो रहा था। इस फिल्म के लिए पहले आमिर खान, अनिल कपूर, मिथुन चक्रवर्ती, आदित्य पंचोली, जूही चावला जैसे आर्टिस्ट को अप्रोच किया गया था, लेकिन किसी के पास डेट्स नहीं थी तो किसी को उनका कैरेक्टर पसंद नहीं आया। किसी न किसी कारण से सबने इसे मना किया। सनी देओल तो पहले से ही फिल्म में थे। फाइनली इस फिल्म में संजय दत्त और हीरोइन संगीता बिजलानी की एंट्री हुई, जो डायरेक्टर राहुल रवेल को बिना बताए एक बार गोवा से शूटिंग के बीचों बीच मुंबई वापस चली आई। संजय दत्त अपनी पहली पत्नी ऋचा शर्मा के कैंसर ट्रीटमेंट के लिए मुंबई से अमेरिका के चक्कर काट रहे थे, जिसके वजह से शूटिंग में देरी हो रही थी। जब फिल्म बन के रेडी हुई तब फिल्म के रशेस देखकर producer Murani brothers director Rahul Rawail से ऐसे खफा हो गए कि वो स्क्रिप्ट के थोड़े पोर्शन को राजकुमार संतोषी से नए से लिखवाकर उन्हीं से डायरेक्ट भी करवाना चाहते थे, लेकिन संतोषी ने मना कर दिया क्योंकि राहुल रवेल जी उनके सीनियर थे। फिल्म का म्यूजिक तो वैसे ठीक ठाक था। बप्पी दा का एक गाना होल डे होल नाइट दिन तरसे काफी पॉपुलर हुआ था। वैसे इस गाने की धुन नाइनटीन सिक्सटी के the brothers four के मेरियन गाने से इंस्पायर्ड थी, जो एक कैरेबियन फोक सॉन्ग है।
दिल तरसे, जाने सावन कब बरसे।
मेरी जानम मिलेंगे कब हम, चला ना जाए कहीं ये मौसम।
चला जाएगा जहाँ ये मौसम, चले जाएंगे वहाँ हम बालम बालम बालम।
होल डे होल नाइट दिल तरसे, जाने सावन कब बरसे। होल डे होल नाइट दिल तरसे, जाने सावन कब बरसे।
All day, all night, Marianne. Down by the seaside, sifting sand. Even little children love Marianne. Down by the seaside, sifting sand. Marianne, oh Marianne, oh won't you marry me? We can have a bamboo hut with brandy in the tea. Leave your fat old mama home, she never will say yes. If your mama don't know now, she can guess. All day, all night, Marianne. Down by the seaside, sifting sand. Even little children love Marianne. Down by the seaside, sifting sand.